दोस्तों pathaan movie तो कुछ भी नहीं है, असली धमाका तो pathaan के बाद होने वाला है और वह धमाका भी Shahrukh Khan ही करने वाले हैं। Shahrukh Khan की फिल्में हमेशा से ही इंडियन सिनेमा में एक अलग ही प्रकार की फिल्में रही हैं, पर चार साल पहले उनसे लोग इतने ज़्यादा खुश नहीं थे क्योंकि उनकी फिल्में ज़्यादा चल नहीं रही थी और उनकी फिल्मों ने ऑडियंस के साथ कनेक्ट करना बंद कर दिया था। ऐसे में Shahrukh Khan ने सोचा कि ऐसा क्यों हो रहा है और उन्होंने चार साल का ब्रेक लिया और अब चार साल बाद एक ही साल में तीन फिल्में लेकर आ रहे हैं। pathaan तो हमने पहले ही देख ली, जिसको बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिल रहा है और बहुत लोग इसे देखने जा रहे हैं। पर एक सच्ची बात बताऊं, pathaan की स्टोरी इतनी भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग नहीं है, पर तब भी एस आर के के दम पर फिल्म इतना अच्छा कलेक्शन कर रही है। पर असली बॉक्स ऑफिस पर धमाका तो जून में होगा जब Shahrukh Khan की Jawan फिल्म रिलीज होगी, क्योंकि इस फिल्म के लिए लोग pathaan मूवी से भी ज़्यादा एक्साइटेड हैं। और आज मैं आपको कुछ ऐसा रीज़न बताने वाला हूं जिसके कारण Jawan फिल्म pathaan से भी ज़्यादा कमाएगी। पहला रीज़न तो खुद Shahrukh Khan है, जिनके कारण यह pathaan movie बॉक्स ऑफिस पर धमाका मचा रही है, जिनकी एक्टिंग अलग ही लेवल की होती है, जो अपनी एक्टिंग से हर किसी को अपना दीवाना बना लेते हैं। और दूसरा कारण है कि इस फिल्म के अंदर Vijay sethupathi विलन होने वाले हैं और जिन्होंने Vijay sethupathi को विलन के रोल में नहीं देखा वह विक्रम और मास्टर फिल्म देख ले, उनके अंदर आपको पता चल जाएगा कि Vijay sethupathi कितने खतरनाक और डेंजरस विलन के रोल निभाते हैं। और तीसरा कारण है thalapathy Vijay, क्योंकि कुछ अपडेट के अनुसार इस फिल्म के अंदर thalapathy Vijay का भी कैमियो होने वाला है। जैसे कि pathaan में सलमान खान का कैमियो देखने को मिला था, वैसा का वैसा एक फाइट के अंदर thalapathy Vijay और Shahrukh Khan के साथ कैमियो करेंगे। और thalapathy Vijay का मतलब कि बॉक्स ऑफिस पर धमाका, क्योंकि अभी thalapathy Vijay की वारिसु फिल्म रिलीज होगी जो कि केवल उनके फैंस के लिए बनाई गई थी और उसने भी तीन सौ करोड़ के लगभग कमा लिए और उसकी स्टोरी भी इतनी अच्छी नहीं थी। और चौथा कारण है कि इस फिल्म को Atlee Kumar डायरेक्ट करने वाले हैं और Atlee Kumar कितने कमाल के डायरेक्टर हैं उनके बारे में तो आप जानते ही होंगे, जिन्होंने thalapathy के Vijay के साथ भी बहुत अच्छी फिल्में की हैं और यह अपनी फिल्मों की स्टोरी के दम पर ऑडियंस को थिएटर में लाना जानते हैं। और दोस्तों जैसे कि आपको पता होगा कि साउथ की फिल्में तो हिंदी में चल जाती हैं, पर बॉलीवुड की फिल्में साउथ में जरा भी नहीं चलती। जैसे कि pathaan अभी पैन इंडिया रिलीज हुई थी, पर pathaan ने अपने पहले दिन हिंदी में पचपन करोड़ रुपए कमाए और दूसरी लैंग्वेज में केवल दो करोड़ रुपए कमाए। तो जब साउथ के एक्टर डायरेक्टर Jawan फिल्म में काम करेंगे तो यह फिल्म साउथ में भी बहुत अच्छी चलेगी और जितना कलेक्शन यह हिंदी से करेगी उतना ही कलेक्शन यह साउथ से भी करेगी। pathaan मूवी ने तो वर्ल्ड वाइड पहले दिन सौ करोड़ रुपए कमाए, पर Jawan फिल्म इंडिया में ही पहले दिन सौ करोड़ रुपए कमाएगी और यह सारी फिल्मों का रिकॉर्ड तोड़ देगी। Jawan फिल्म को लेकर आपकी क्या प्रेडिक्शन है? क्या Jawan pathaan का रिकॉर्ड तोड़ पाएगी या नहीं? कमेंट में जरूर बताइएगा।